हिशाची ओवची नाम का एक बंदा था जो किसी दुरगटना की वज़र से रैडियेशन की चपेट में आ गया था ये कहानी इतनी खोफ नाक और दर्द नाक है कि आप इसे देख भी नहीं पाओ कि जापान में स्थी जेसियो नाम की एक खैक्टरी इसी में फ्यूल बनाने के लिए यूरिनियम का परसेंटेज बढ़ा दिया ओची ने खुद बाल्टी भर की यूरिनियम टैंक में डाल दिया इसकी रैक्शे से खतरनाक रेड़े हुवे उस बाहर निकली जो इंसानी आखों क को दिख नहीं सकती एक बंदा एक साल में सिफ 20 मिली सेट का एकस्प्लोजर जेल सकता ही उस दिन ओची को 17,000 यमसीव का जटका लगा पेले तो सिफ थोड़ा लाल पड़ गया था लेकिन उसकी रैडियेशन देखकर डॉक्टर्स बोले आखिर ए आदमी जिन्दा केसे है उ पीर भी और ची ना चाहते हुए भी जिन्दा था और अब उसकी बोड़ा भी निकलना शुरू हो गया था वो इतना दर्ड में था कि वो भी यहीं शूच रहा था कि मैं अब तक जिन्दा केसे हूँ, उसकी आखोंसे खूद भी निकलना स्टार्ट भोगया था हाथ से कि 81 डेज के बाद वो हमेशा के लिए सुखुन से सुख गया मतलब राडियेशन से भयानक मोत और को ही नहीं हो सकती